पंकू केड़ और उसे आने में दो तिन दिन का समय लगा इस दोरान उस तीतर के उस तने वाले घर में एक खरगोश रहने लग गया दो तिन दिन के बाद जब तीतर बापस आया तो वो खापिकर काफी मोटाता जा हो चुका था आते ही उसने देखा अरे ये मेरे घर में ये खरगोश कैसे गुश गया उसने कहा ए खरगोश बाहर निकल ये मेरा घर है यहां से चला जा कोई और घर ढूंड ले मेरे घर को खाली कर दे खरगोश बोलता है अरे टीतर कैसी बातें कर रहा है ये तो जंगल का नियम है कि जिसक जगड़ा होने लगा जगड़ते जगड़ते तीतर के मन में एक बात आई उसने खा अरे घरगोश सुन इस लड़ाई को बढ़ाने से अच्छा है हम किसी दूसरे से इसका न्याय करवा लें उनकी लड़ाई की बात वहीं पे छुपी हुई एक बिल्ली भी सुन रही थी उसन माट वहां से गई और एक तलाब के किनारे पे एक बिछोना बिछा कर बहां पर माला लेकर और कमंडल लेकर बैठ गई और मनी मन पर बचन करने लगी देखो इस संसार में कुछ नहीं रखा है यह संसार तो बहुत ही बुरा है तुम अपना ध्यान जो है भगवान के साथ ल और लगता है हमें हमारा पंच मिल गया है क्यों ना हम इस धर्मात्मा बिल्ली के पास जाकर अपनी इस लड़ाई का समाधान डोडे तीतर भी मान गया लेकिन दोनों थोड़े बिल्ली से गवरा रहे थे तो थोड़ा दूर ही रुख गये और बोले बिल्ली आप तो बहुत बड़ी धर्मात्मा है हमारा जगड़ा हो गया है कुछ हम चाहते हैं कि आप उसका निप्टारा कर दो तो बिल्ली कहती है अरे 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 इतनी दूर से क्यों बात कर रहे हो जरा नजदीक आओ मैं तुम्हारे किसी भी तरह के जगड़े का निप्टारा चुटकियों में कर तो तीतर बोलता है थोड़ी घबराट सी हो रही है आपके नजदीक आने में अरे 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 बिल्ली बोलती है कैसी घबराट मैं तो अब धर्मात्मा बन गई हूँ मैं तो सिर्फ घास फूस खाकर ही अपना गुजारा करती हूँ तुम्हें घबराने की कोई बात नहीं आ जाते हैं, जैसे ही वो नजदीक आते हैं, बिल्ली एक हाथ से तीतर और दूसरे हाथ से खरगोश को दभोश लेती है और बहीं प्रमार डालती है और खुश होती है, आज तो बहुत ही मज़ेदार खाना मिलेगा तो बच्चो इस कहानी से क्या सीखे यही कि आपस के जगड़े को आपस में ही सुझा लेना चाहिए क्योंकि कहीं ऐसा नहों कि तीसरा उसका फाइदा उठा जाए जैसे इसमें टीतर और खरगोश के जगड़े का फाइदा बिल्ली उठा गई पंकु के जगड़े